बीते दिन Anupama में दिखाया गया था कि अनुज और Anupama डिंपल को साथ में पुलिस स्टेशन लेकर जाते हैं क्योंकि गुंडे गिरफ्त में आ जाते हैं। दूसरी ओर पाखी वनराज को इमोशनल ब्लैकमेल करती है। हालांकि उसका ये पैतरा जरा भी काम नहीं आता, लेकिन Anupama में आने वाले ट्विस्ट और टर्न्स यहीं पर खत्म नहीं होते। Anupama में आगे दिखाया जाए कि गुंडों की पहचान के लिए डिंपल अनुज और Anupama के साथ पुलिस थाने जाती है। वहां गुंडों को लाया जाता है और पहचान करने के लिए कहा जाता है। पहले तो आरोपी डिंपल को धमकाने की कोशिश करता है, लेकिन अनुज और Anupama के से हिम्मत मिलने के बाद वो पुलिस के सामने आरोपी को थप्पड़ और लात गुस्से मारती है। इतना ही नहीं, वो इस काम के लिए खुद को शाबाशी भी देती है। समर को जैसे ही पता चलता है कि डिंपल ने पुलिस के सामने गुंडों की धुलाई कर दी है, वो उसकी बातों से खुश हो जाता है। इतना ही नहीं, वो बा और बापूजी के सामने डिंपल की तारीफ करते हुए कहता है कि क्या लड़की है, इसने सबके सामने उन गुंडों की धुलाई कर दी। इस चीज़ को लेकर माना जा रहा है कि धीरे धीरे समर डिंपल पर दिल हार बैठेगा। आगे दिखाया जाए कि पाखी घर पर कॉफ़ी बनाने की जगह बाहर से मंगवाती है। वहीं जब अधिक इस चीज़ के लिए उसे डांटता है तो वो उस कॉफ़ी को फेंक देती है। इस पर अधिक चिल्लाता है कि तुम खुद तो कुछ काम नहीं कर सकती, ऊपर से नुकसान कर रही हो। अधिक पाखी को पढ़ाई और जॉब करने की सलाह देता है, लेकिन पाखी ऐसा करने से इनकार कर देती है और कहती है कि मैं केवल हाउसवाइफ बनकर रहना चाहती हूँ। अब आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि उन गुंडों को बेल मिल जाएगी और वो तुरंत Anupama और डिंपल को परेशान करने बाजार पहुंच जाएंगे। हालांकि Anupama डिंपल को सतावना देगी कि उसे डरना बिल्कुल भी नहीं है।